सावन के अंतिम सौंभार को संबल के हरीहर मंदिर में जल चड़ाने जा रहे सेक्रों सिप्सैनिकों को मुरदबाद रेलिव स्टेशन परिसर से हिरासत में ले लिया गया ये शिप्सैनिक विवादित हरीहर मंदिर जाने की जित पर अड़े हुए थी उत्यविदेश के जनपर संबल इस्तित विवादित हरीहर मंदिर परतीवर्ष चर्चाओं में आ जाता है क्योंकि ये मंदिर संबल के मुस्लिम बहुलने इलाके में इस्तित है और लंबे समय से विवादों के घेरे में बना हुआ है जिसके चलती जिल्ला पिशाशन मंदिर की सुरक्षों को लिएकर सचेत रहता है इस मंदिर पर सावन के सुंबार को जल चड़ाने के लिए हर साल हिंदू संगठन के कारे करता जल चड़ाने का प्रयास करते हैं इसी कड़ी में मुरदवास शिफसेना प्रमक रामेश्वर दयाल तुरेहा की अगवाई में एकटा हुए और बोले का जेकारा करते हुए ट्रेन से संबल जाने लगे जिने रोकने के लिए पहले से स्टेशन परीसर में पुलिस मौजूद थी काफी हंगामे के बाद कई दर्जन शिफसेनिकों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और बस में चड़ाकर सब को आहिस्ता ही बनाए गए जेल पोचाया गया आज 500 सिफसेनिक रेलवे स्टेशन मुरदवास से संबल इस्तिद सरी हरीहर मंदिर को मुख चराने एब जल चलाने के लिए प्रस्तान कर रहे हैं जात हो कि हिंदूों के अंतिम सामराठ प्रत्वी राज चौहान द्वारा संबल में इस्तिद सरी हरीहर मंदिर बनाया गया था जिस पर मोगल आक्रमर कारियों ने कब्जा कर लिया है ज्याथों कि सन 1857 में स्री हरहर मंदिर हिंदूओं के कब्जे में था अंग्रेजी सासनकाल में स्री हरिहर मंदिर भारतीय पूरा तत्त्य विभाग ने अपने सरक्षण में ले लिया है। परतमान में मुस्लिम लोग स्री हरिहर मंदिर पर नमाज पड़ रहे हैं जबकि हिंदुओं को पूजा अर्चना करने से रोका जा रहा है। हिंदुओं के प्रातिक के रूप में घंटी ठंगी हुई हैं जंजीर ठंगी हुई हैं करगा बना हुआ है और पृतिवीराज चोहान जी की बेटी बेला का डोला मट के रूप में प्रसिद्ध है। अगर सीग्र ही मंदिर को मुक्त नहीं किया गया तब पूरे पिर्देश के सिप्सेनिक संबल में इखटा होकर मंदिर को मुक्त कराएंगे और उसमें जलावेसेग करेंगे जय हिंद जय भारत। कुछ स्यअनीक को ड़ारभी से पहले प्लोकिया बीक में प्रोड़ आज यहां पर प्लोडर कियाएं हुआ है जो कुछ फरज सिप्सेनिक हैं जो सिप्सेना को और उनसे हमारी कोई ले ना देना है। हर साल किया प्र Μल में पहुंच वी चुक कि आपने टाइम से आप यहां पर खड़े हुए हम 11 वजे से खड़े हुए